डियर इस्टुडेंट, यह स्पीसियस एजुकेशन चैनल में आपका शागत है, आज का टॉपिक है प्रकृतिबाद, स्री मैक्स मुलर का प्रकृतिबाद सिद्यांद, धर्म के उत्पत्ति के सिद्यांद, प्रकृतिबाद इस्टुडेंट्स, यह टॉपिक, बीपीस्टी के आगामी होने वाली प्रिच्छा के लिए काफी इंपॉटेंट है, इससे पहले भी यह टॉपिक कई भार पूछा आ चुका है, इसलिए आप से आग रहे है कि टॉपिक को ध्यान पुर्भक सुनें, और इस चैनल को लाइक, शेयर और सबिस्क्राइब करें, ताकि करोना काल की संकट की घरी में, सुदूर ग्रामीं छित्र में रहने वाले भाईयों बंदू को भी एंत्रोपोलोजी का लाब मिल सके, और वे घर पर ही रहकर, बीप्यस्टी के एंत्रोपोलोजी आफ्शनल की अच्छी तियारी कर सके तो आए टॉपिक के और चलते हैं, धर्म के उत्पत्ती के सिध्यांत, प्रकृतिवाद के सिध्यांत, धर्म के उत्पत्ती के शमंद में, स्री मैक्स मूलर ने प्रकृतिवाद के सिध्यांत को प्रस्तूत किया है, स्री मैक्स मूलर के अनुसार, मनुष्य आदिकाल से ही प सूर्ज से उसे धूप मिलती है और ठंधक से उसकी रक्षा होती है आंदी उसके जोपरी कुरा ले जाती है तो सूखी नदियां आचानक पानी से भर जाती है बिजली गिर कर पेर तथा घर को जला देती है इस परकार से प्रकिर्ति के विविन्ज सौरूपों को देख कर यह भावना उत्पन हुई कि अवस ही ऐसी कोई सक्ति है जो देखाई नहीं देती है प्रंतु वह मनुस्थ से अधिक सक्ति साली है इसी मनोभाव के कारण वह प्रकृति से डरने लगा और उसके मन में प्रकृति के परती भय मिश्रित सर्धा और भक्ति के भाव उत्पन चंद्रम, अगनी, पिर्थवी, पेर पोधे की अराधना होती थी मैक्स मूलर का यह सिद्यांत मिश्र तथा बिश्व के अनभाग से प्राप्त पुरा तात्विक परमानों पर आधारी थैं मिश्र का सबसे बड़ा देवतार रा अर्थार्थ सुर्ज था हलांकि प्राकृ प्रकृतिक सक्ति के पुजा के अनेक परमान मिलते हैं परंतु इन परमानों के अधार पर प्रकृति बाद को धर्म का सबसे प्रारंबिक स्वरुप मानना साइद तर्क संगत परतीत नहीं होता है प्रकृति बाद की आलोचना नमर एक केबल प्रकृति की पुजा सही धर्म की उत्पति हुई है साइद यह तर्क संगत नहीं है साथ यह धर्म की उत्पति की संकुचित बैख्या परतीत होती है नमर दो स्री दुर्खी महोदे ने धर्म को एक समाजिक तथ्य माना है जबकि मैक्स मूलर के प्रकृति बाद में धर्म के समाजिक पक्स की चर्चा नहीं की गई है जो इस ध्यांत की साइद सबसे बरी दुरवलता है धन्यवाद झाल